Good morning student, I am faculty of Sandipani High Secondary School. Today we will start lesson no.7 from Math Magic Book of class 5th. आज हम class 5th के लिए Math Magic Book से lesson no.7 start कर रहे हैं. The lesson name is Can You See the Pattern? क्या आप pattern को देख सकते हैं? क्या ना हमें हमारे chapter का? Can You See the Pattern? मितलब जो pattern होता है, क्या आप उसको देख सकते हैं? Yes, क्या होता है ना बटा? Pattern means what? जैसे कि कई बार हम हमारी कल, जो हमारी dresses होती है. ठीक है, आपके पार different different type की dresses होती है, उस पे print होती है. आपके या तो आप T-shirt ले लीजिए, या T-shirt के बार skirt जो होती है, आपके उसमें कई बार नीचे border में print होती है. तो print कैसी होती है वो, या तो फिर एदी एक circle बना होता है, इस पेक triangle बना होता है, जो भी shape बने होते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं. She is a warm girl, यह क्या है, यहाँ पे एक girl है, Isha, इसकी skirt बहुत beautiful देख रही है, यह इसकी mother यह इसको बोलती है, कि यह skirt is too beautiful, मतलब तुमारी जो यह skirt है, यह कितनी beautiful है, तो यह बोलती है, मेरी मम्मा ने बनाई है, तो कैसे बनाई हैं, आप इसकी जो नीचे वाले design देखेंगेंग तो यह एक बार इसका जो face है, वो upward है और एक बार downward है, मतलब ऐसा, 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 इसको पूरा ऐसे करके और ऐसा करके, मतलब यह क्या है, एक pattern में लगी है, कभी चैसे आपके पास एक कुरता हुआ, या फिर हम बोल सकते हैं कोई T-shirt हो, उसमें spot होते है, तो red, white, red, white, red है, मतलब वो भी क्या है, एक pattern में है, red है, फिर white है, फिर red है, फिर white है, फिर red है, फिर white है, मतलब यह क्या है, एक pattern की बात हो रही है, मतलब यह जो भी आपको देखे रखा है, यह एक pattern में देखे रखा है, तो यह इसको जो बोलते हैं, इस type का जो order होता है, इस type में जब य यहीं क्या होता है पैटन क्यालाते हैं जैसे आपके बुक की अधिवात करें तो इशा इस वान गर्ल उसके पास एक बहुत सुन्दर सी स्कॉट है तो माय वह बोलती है तुमारे बहुत ही ब्यूटिफूल है तो इशा बोलती है कि यह मेरी मदर ने मेरे लिए बनाया है I have seen the some block making a different pattern on a कुरता How was different अब वो बोलती है कि बदलब अगर ऐसा आपने ऐसा देखा तो क्या हम ने इसका देखके एक यह इसका ऐसा शेप है हम ब्लॉट में भी तो कुरता बना सकते हैं तो वो बोलती है कि तुम्हारी skirt में क्या है जैसे कि मैंने अभी आपको बताया एक जो है अप है और एक डाउन है फिर अप फिर डाउन फिर अप फिर डाउन अप डाउन तो यह ऐसे क्या है तुम्हारी skirt का यह pattern है but in my brother kurta is 1 take 1 fourth every turn time the rule is to repeat मतलब एशा same rule जो बार बार repeat होता है यह ना कोई same rule जो बार बार repeat होता है वो क्या कहलाता है pattern कहलाता है तो आपको pattern के बारे में समझ में है pattern होता क्या है यदे कोई same rule same thing जो बार-बार repeat हो रही है वो क्या कहलाती है pattern कहलाती है और उससे हम just बहुत सारी बाएब जैसे कि flower है अब at the place of this block flower भी हो सकता था flower leaves flower leaves flower leaves flower leaves flower leaves means flower है उसके बाद leave है फिर flower है फिर leave को बोल सकते हैं कि हम pattern को देख सकते हैं हमको बहुत सारे कपड़ों में भी देखने को मिलता है ठीक है आप different type के यदि dresses लाते हैं तो dresses में भी क्या होता है pattern होता है जैसे कि आपने कोई कुर्ता खरीदा या फिर आपने कोई अच्छा सुदर सा dress material खरीदा उस पर प्रिंट बनी होती है तो वो जो प्रिंट है जब सेम रूल को फोलो करती है तो वो क्या कहलाती है पैटन कहलाती है So you understood about the pattern, now we will discuss our next thing हम बात करते हैं turns and pattern की Look at this block, we make three different rules to turn clockwise and see the अब जैसे यह आपको एक block देके रखा है इससे हम कितने type के patterns बना सकते हैं ठीक है different different type की हम pattern इससे क्या कर सकते हैं बना सकते हैं First rule 1, repeat it with a one fourth turn यदि हम इसको एक बार one fourth turn पे repeat करें, turn करें तो pattern बनेगा, यदि आप इसको half turn कर दो तो एक ऐसा मतलब एक upside, एक downside, एक downside, एक downside, एक upside, एक upside फिर वापस एक downside, तो यदि आप इसको half pattern करोगे तो कुम सा pattern बनेगा, तब भी pattern बनेगा, और rule number 3 is repeat with a three fourth यदि आप इसका three fourth part turn कर दो, आपके उपर एक बिटा pattern ड्रॉ करना है यदि आप इसका three fourth कर दो, तो यए एक ऐसा, फिर ऐसा, फिर ऐसा, फिर ऐसा तो मतलब pattern क्या होता है, pattern यही होता है, कि जो rules है, वो again मतलब same time follow होते हैं, कोई भी rule हुआ, कोई भी design होई, किसी भी type का pattern हुआ, pattern मतलब repeated होते हैं, वो again and again same thing repeat होती है, उसी को हम क्या बोलते हैं, pattern बोलते हैं, जैसे कि हम यह देख सकते हैं, यह क्या है आपको, one, two, three, four, square triangle, जो भी मानेंगा आप square rectangle, यह square है, तो फिर क्या है आप आपको बाला पैटन को continue करो, तो कैसे करेंगे, आप पैटन को continue, वापस आप क्या बनाएंगे, yellow वालर का triangle बनाएंगे, फिर वापस क्या बनांगे, square वाला शेप बनाएंगे, फिर triangle बनाएंगे, तो यह क्या हो गए आपके pattern हो गए, कैसे हो गए pattern means, we can say that, यह again and again repeat हो रहे ह same thing इसमें हम follow कर रहे हैं तो हम बोल सकते हैं कि ये क्या कहलाते हैं pattern कहलाते है rule same है उसमें rule same है मतलब वो pattern नहीं होगा rule तो हमारा सभी में क्या चल रहा है same चल रहा है जैसे कि हम ये वाले भी देखें अब आप ये जब circle देखोगे what should next ये ऐसा है फिर ऐसा है फिर स्ट्रेट आएगा फिर ऐसा वाल आएगा मतलब ये एन है इसको एक वार रोटेट किया फिर ऐसे रोटेट किया फिर same pattern will follow ना वापस से half turn हो जाएगा आन का तो आन ऐसा slant में आ जाएगा और फिर वापी से horizontal में आ जाएगा और एक बर वर्टिकल में आ जाएगा तो ये क्या होता है रूल फोलो होते है वो कहलाते है pattern कहलाते है अब आप pattern का मतलब समझे होगा अब ये हम देखते हैं ये वाला pattern आप इसको देखो वन जो पहले हम figure है अपन imagine यादी करें तो figure imagine करें तो ये figure का उपर जो round है उपर है इधर नीचे है फिर उपर है फिर नीचे है फिर उपर है फिर नीचे है फिर उपर है जो next figure हम बनाएंगे उसका ये जो dot है नीचे आएगा और फिर next figure का उपर आएगा मतलब हम समझ गए कि यदि उपर नीचे उपर नीचे है तो हम को किस में चलना है, कौन सा रूर फोलो करना है तो यह हमारे साथ क्या होते हैं, जैसे कि अभी अम्रेला है, इसकी जो direction है यह ऐसी है, फिर नीचे हो गई, फिर इधर हो गई, फिर उपर हो गई, फिर नीचे हो गई, फिर मतलब हम इसको continue क्या करते गए, move करते गए, अब यहाँ पर जैसे आप एक just like a bird structure आप देख सकते हैं, तो यह bird structure हमको कैसे दिख रहा है, उपर, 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 फि आगी किती नीचे हो गई, तो इस type से जो होता है, वो क्या कहलाते हैं, pattern कहलाते हैं, जैसे कि हम यह देखें, यह pattern one आप देख सकते हैं, यह this is in up position, up position में है, उसके साथ यह down में है, फिर up में है, फिर down में है, up, down, up, down, up, down, this is a pattern, इसमें भी क्या हो रहा है, again and again क्या हो रहा repetition हो रहा है, जब repeated again and again हो रहा है, तो यह क्या कहलाता है, pattern कहलाता है, same हम यहीं भी देख सकते हैं, यह आपको up में दिख रहा है, पर यह vertical, horizontal means क्या होता है, horizontal means जो line होती है, horizontal draw करते है, vertical सीधी होती है, तो इधर दिख रहा है, horizontal direction में यह आपको up, फिर ऐसा, फिर ऐसा, फिर ऐसा फिर ऐसा मतलब ये भी आपको किसमें दिख रहा है ये भी हमको क्या दिख रहा है पैटन दिख रहा है ये कैसे भी हम हमारे according arrange कर सकते हैं चाहे तो हम सारे up-up में कर दे तो आगे के भी up-up बनेंगे चाहे तो हम ऐसा ऐसा फिर ऐसा लगा दे फिर इसको ऐसे horizontal फिर ऐसा चाहे आप आप वर्टिकल लगा दो तो ये क्या होता है अपने उपर हम खुद भी different type से pattern को draw कर सकते हैं क्या कर सकते हैं आप खुद भी pattern को draw कर सकते हैं जैसे कि आप आपकी copy में pattern मना सकते एक triangle square, triangle square, triangle, triangle square तो वो किस formation में हो जाता है pattern का form हो जाता है जैसे कि हम ये वह बाला pattern सकते हैं ये ऐसे इसमें ये आपको पैटन दिख रहे है यह सरकल ये ट्राइंगल यह यह हा eigen धीरडीर टान होके नीचे क्या मतलब यह सारे पैटन होते हैं हमें अगर haan अगहीं बात करते हैं तो क्या हुए कि आपने कई बार आपको ममा चाहिए 됐 यह ना देखी होगी या फिर जो प्रिंटीट साडी होती है तो उसमें या occurs sign रिखाए और कपडों में लिए प्रिंट अब देखो यह यहाँ पर आपको एक जो डॉल शेप दिख रहा यह यह इंक है पूरा एक ही जैसे shape दिख रहे है नहीं है पूरा connect है यहाँ पर आके खतम हो गया ठीक है तो यह क्या कहलाते है यह भी क्या होते है patterns होते है pattern होते है मतलब कि क्या दिख रहा है आपको क्यों हमने बोला है pattern है क्योंकि यहाँ पे same thing है मतलब same shape है और वो again and again repeat हो रहा है that's why we can say that it is pattern इसलिए हम इसको क्या बोलते है pattern बोलते है अब जैसे कि हम बात करें pattern तो होते है pattern अभी तक हमने क्या देखा यदि आपकी कोई dress है उसमें pattern होते हैं आपकी कोई t-shirt है उसमें pattern होते हैं आपके ममा की सावी में pattern होते हैं कूरतेमें पैटन होते हैं धीस्तफरेंट टाइप के इसके पिझा जाओन रिप जो अन तो वहांच्छ फॉलॉघimming बाइं होताएं pattern किस में follow होता है, numeric value में भी follow होता है जैसे कि हमने कोई एक number ले लिया, यहाँ पे 8 अब हमको इसी number के साथ क्या करना है, हमारा pattern continue करना है तो यदि हम 8 को double करेंगे, ठीक है, 8 को क्या करा, double यह 8 है, double it, double means उसको दुगना करना, मतलब किसका multiply करना 2 का multiply करना, तो 8 में हमने 2 का multiply करा, 8 तूजा 16 अब यह होगे हमारा 16, again double it, वापिस double करो इसको जब हम इसको वापस double करते हैं, तो हमने जब इसको double करा तो इसका double था 16, और हमको इसको double करना चुछ 16 इंटो 2, twice multiply करना पड़ेगा, double करनी के लिए, तो 2 जा 32, तो 16 होजा कित्ते होगे 32, next 8 the number you took first to the answer, अब यह हम से बोल रहे हैं, हमको जो हमने पहले लिया था नंबर, उस नंबर में कितना जो हमारा answer आया, उसमें उस नंबर को plus करना पड़ेगा, तो 32 में हमने क्या plus कर दिया, 8 plus कर दिया, तो क्या मिला हमको 40 मिला, अब वापिस now again double it, अब इसको वापस हमने double करा, तो 42 जा 80 और उसको 10 से हमने divided किया, तो हमको वापिस क्या मिल गया, 8 हो गया, तो मतलब ऐसा है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ जो यह pattern होते हैं, यह सिर्फ इसमें ही follow होते हैं, डिजाइंस में ही follow होते हैं, यदि हम pattern follow करना चाहें, तो मतलब follow जब करते हैं तो वो Numeric form में भी होते हैं, अब जैसे कि यह pattern के हम बात करें, इसमें क्या है, this is a, I can find it quickly, see here, that's just like we are consider as a teacher, what if someone gives you or 10 numbers together, so I can find quickly, it's not how you can do it, I can get the sum without dating, अब यह क्या है, इसमें हमको numbers देके रखें, इस type के pattern आप खुद भी बना सकते हैं, जैसे 1, plus 2, plus 3, plus 4, plus 5, 6, 7, 8, 9, 10, इन सब का sum क्या होता है, 55 होता है, वैसे यदि आप देखो, यहाँ पे 11, plus 12, plus 13, plus 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, उन सब का sum कितना हो जाएगा, 155, कितना हो गया उसका sum, 155, अब आप 2 की लाइन में चलो, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, आपके हमको किसी को बताने के जरुबत पड़ी, नहीं बताने के जरुबत पड़ी, क्योंकि यह हमको pattern देखे रखा है, 55, 155, 255, 355, 455, 555, मतलब हमको खुदको समझ में आ रहा है, क्या समझ में आ रहा है, कि अगर 1 से लेके 10 तक है, अब यह 11, 12, अब आखरी में 20 लिखा है, तो pattern क्या है, एक एक डिजिट लिखना है, हमको skip कुछ भी नहीं करना है, 31, के बाद 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61 is there, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, तो यह क्या हो गया, इसको और इन सब को जब हम सम करेंगे, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ, देखो, exact आपको सम आएगा, 255, 355, 455, 555 और 655, ना लग यह आपको समझ में है, यह क्या है, यह भी क्या है, pattern है, इसके बाद हम यह देखते हैं, बेटा, कई बार ऐसा होता है, कि left to right और same to same, कुछ नमबर ऐसे होते हैं, जो left और right से same to same होते हैं, जैसे कि हम बात करें, और जो यह हम pattern से ऐसा ही नहीं है, कि इस form में चाहे, आपको hexagon form में दे के रखाए, triangle form में दे के रखाए, तो इस style से हम pattern को solve करते हैं, अब जैसे हम left right की बात करें, अच्छा आप एक बताओ, मैंने बोला 121, 121, can you see something special about 121, yes, we can see, what just a number see, it is the same forward as well as a backward, हम यह देख सकते हैं, कि हाँ, यह आगे से भी एक जैसा होता है, पीछे से भी एक जैसा होता है, जैसे 121, तो 1 to 1, आगे से होगा, पीछे से भी देखोगा, तो क्या होगा, 1 to 1, means इसका pattern क्या है, same to same है, from left to right, जैसे 131 मैंने आपको बोला, 131, इसको right side से भी देखोगे, तो 131 दिखेगा, left side से भी देखोगे, तो क्या दिखेगा, 131 दिखेगा, तो इस type के जो number होते हैं, इसमें जो patterns होते हैं, वो same होते हैं, it is looking like a same, means यह number बहुत special होते हैं, जैसे 161, अब हम 161 को forward अगर हम देखेंगे, तो 161, backwards से भी तो यह जो number होते हैं, यह from right to left or left to right, they all are same, मतलब क्या होते हैं, same होते हैं, एक जैसे दिखते हैं, so you understood about this much, now in next class, we will continue our next topic, thank you.